कई बार अचानक से कोई दोस्त मिल जाता है पीते पीते, कई बार बड़े बड़े फैसले बन जाते हैं पीते पीते, कई बार निर्णय बड़े बड़े हो जाते हैं पीते पीते, कई बार जीना आसान हो जाता है पीते पीते। क्या बात कर रहा हूँ मैं, पीते पीते, आहा। बहुत सारे लोगों को ये लगा होगा कि पीने की बात आ रही है तो ये एक ही हो सकता है और वो है स्पिरिट। जी हाँ दोस्तों, स्पिरिट, alcohol, दारू, जिसे हम स्पिरिट भी कहते हैं, क्या बात कहते हैं। आप कईयों को तो लगेगा कि ये क्या बोल रहा है, मगर मैं आपको बता दूं कि आज मेरी triangle theory of alcohol consumption इस पर ही एक टॉपिक है। जी हाँ दोस्तों, कई बार हम देखते हैं कि अल्कोहलिज्म यानी अति हद तक, एक एक अत्यंत हद के पार यदि ये चले जाए तो अल्कोहलिज्म यानी इसके परिणाम, दुष्परिणाम हमें नज़र आते हैं। ऐसा ना हो, इसके लिए एक Try-angle theory मेरी तरफ से भी बहुत अच्छे से हम समझ सकते हैं कि alcohol के भी नियम होते हैं, जैसे प्रकृति के नियम होते हैं। आप कहर बरपाती है प्रकृति, तो alcohol में भी अगर मात्रा आ जाए तो हम इसे एंजॉय करेंगे, ना कि ये हमें एंजॉय करें। तो क्या है वो theory, आइए समझते हैं। This theory of spirit, मैं एक और नाम देता हूं ताकि आप सबको ये सहज लगे, सभ्य लगे। तो आज Try-angle theory of spirit, इसको हम उजागर करते हैं कैसे। सबसे पहला नियम, यदि आप स्पिरिट में हो तो be in the right spirit. Right spirit का मतलब है कि ब्रांड इंपॉर्टेंट होता है, तो brand becomes very very pertinent, important. Brand choose कीजिए अपना जिससे आप पचा सके, जिसे आप एंजॉय कर सके, तो वो इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन ब्रांड के लिए पहला D, triangle theory of spirit में मैं आपको तीन डीज के बारे में बताने वाला हूं। तो पहला डी है कि कोई भी ड्रिंक हो डाइल्यूट ज़रूर कीजिएगा। First D stands for dilute. तो डाइल्यूट करके पीजिएगा, जितना डाइल्यूट करेंगे उतना अच्छा आपके लिए। मैं ये नहीं कहूँगा कि पानी बना के लीजिए, जो आपके पैलेटेबल हो, जो टेस्ट में बैठे, वैसा आप उसे डाइल्यूट कीजिएगा उस, उस हद तक। मगर डाइल्यूट करने के बाद में आप इसका टेस्ट और बढ़ा सकते हैं कुछ नेचुरल इंग्रेडिएंट डालकर, वो है मिर्ची। जी हरी मिर्च होती है, हरी मिर्च को आप यदि बीच में से काट के उसके चार फाक बनाएं, चार हिस्से करें, बगैर उसे तोड़े, बगैर उसे डंठल से तोड़े, उसके चार हिस्से कीजिएगा, काट लीजिएगा वर्टिकली, और उसे लंबा काट कर अपने ड्रिंक पे छोड़ सकते हैं। ऐसा कहते हैं जो हरी मिर्च होती हैं, ये हरी मिर्च में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है, तो जो भी आप पी रहे हैं वो आपके सेहत को बिगाड़े नहीं, उसके एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टी को, ग्रीन चिली को आप डालकर उसका स्वाद बढ़ा सकते हैं। एक तो एक तो जो चिली का जो टेस्ट है, नेचुरल टेस्ट है, रॉ टेस्ट है, वो बहुत अच्छा रहता है। दूसरा, आप लाइम का भी यूज़ कर सकते हैं। एक लाइम का फ्लेवर होता है, नेचुरल लेमन, यानी नींबू को निकाल के। अब नींबू और शराब दोनों को आप एक साथ मिलाए तो डाइल्यूट करता है। मैं ये कहूँगा, जैसे आप नमक स्वाद अनुसार लेते हैं, वैसे ही आप नींबू को भी स्वाद अनुसार लीजिए। फ्लेवर, नेचुरल फ्लेवर ये दोनों के बहुत अच्छे होते हैं। किसी किसी को नींबू और ग्रीन चिली दोनों ही भाते हैं, दोनों का स्वाद एक साथ ले सकते हैं, मगर कोशिश कीजिए डाइल्यूट कीजिए to the taste, dilutation to the taste. ये पहला डी का प्रिंसिपल हो गया है। Try-angle theory ऑफ स्पिरिट में सेकंड डी का इस्तेमाल जो करेंगे वो है डीले। यदि आप बैठे हैं तो इसे एंजॉय करने के लिए बैठे तो आप इसे जितना डीले कर सकते हैं डीले कर लीजिए। और डीले करने का मतलब ये है कि सिप सिप लेते रहें, और ये आप तब तक लेते रहें जब तक वो है। जितना ज़्यादा देर तक आप बैठेंगे तो उतना ज़्यादा आप इसे एंजॉय कर पाएंगे। तो सिप सिप करके लीजिएगा या आराम से लीजिएगा, आ, तो ही मज़ा है। तो dilute and second is delay, and the third D in the offing is side dish, dish. जी हाँ दोस्तों, जब आपको लगे कि आप स्पिरिट में जा रहे हैं, वो एक ऐसी दुनिया में जा रहे हैं, तो आप एक ऐसी डिश को तैयार कीजिए जो आपको पसंद है और उसके साथ में इसका सेवन कीजिए, तो शायद आप एंजॉय करेंगे। एंजॉय करने का मतलब ये है कि आप उसका डिग्री बढ़ा रहे हैं, आप डाइल्यूट कर रहे हैं, डिले कर रहे हैं और एक साइड डिश के साथ कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से बहुत अनिवार्य है आपका कि साइड डिश भी आपके पसंद का हो, जिस तरह से ब्रांड आपके पसंद का हो। लेकिन मेरा एक बहुत अटल मानना है कि इसमें एक और डी आता है और वो डी है आपका दोस्त। यदि आप दोस्तों के साथ रहे तो आप कभी भी कंट्रोल सिचुएशन में रहेंगे। जहां आप अकेले रहे तो स्थिति ऐसी आ जाएगी कि कोई कंट्रोलिंग फैक्टर नहीं रहेगा और आपकी सीमा, वो जो सीमा में रहना चाहते हैं आप या पसंद करेंगे कि ऐसा कुछ नहीं हो, दुष्परिणाम ना हो, कंट्रोल के बाहर में अक्सर चीज़ें दुष्परिणाम वाली ही होती है, वो ना हो आपके साथ, तो एक दोस्त को डेफिनेटली बुलाइए। वैसे डाइल्यूट, डिले और ये साइड डिश फंडे में तो सुनने में अच्छे लगते हैं, लेकिन यदि आपको लगता है कि एक दोस्त की ज़रूरत है तो मैं हमेशा तैयार हूँ, देता हूँ। तो ऐसा कुछ भी नहीं है दुनिया में जो गलत है। अगर आप नियम से रहें या प्रमाणित रहें और इसे रूल ओवर रूल ना करने दे, ओवर पावर ना करने दे अपने आप को, स्पिरिट एक लिमिट में रहें, तो मेरे ख्याल से ये ये इंजॉइंग हो जाता है। तो आप सबके अपने अपने तरीके होंगे एंजॉयमेंट के। मेरा तरीका ये है जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूँ, ये टाइम टेस्टेड है। Enjoy the spirit, have the best spirit in life. Thank you.